नमस्कार दोस्तों, तो आज के वीडियो में आपको nick Walker, Diogo, Afroz Khan etcetera other body builders की अपडेट देखने मिलेगी। और दोस्तों हर एक एथलीट इतने तेज़ी से ग्रो कर रहा है, इतने इंटेंसिटी के साथ मेहनत कर रहा है, डेफिनेटली वो डिजर्व करते हैं कि उनके बारे में मैं एक दो मिनट बोलूँ, बट वीडियो काफ़ी लंबी होती रहेगी और मुझे नहीं पता आप मेरी वीडियो एंड तक देखते हो या नहीं। तो चलिए अपडेट को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को सबसे पहले आप पॉज करके लाइक करना और चलिए अपडेट सुनते हैं। सो गाइज फर्स्ट अपडेट आता है nick Walker की तरफ से, और जैसे कि वो अपनी चेस्ट की एक्सरसाइज कर रहे हैं और गाइज एट द एंड जब वो पोज करते हैं, स्क्वीज करते हैं, उनके मसल्स देख के पता चलता है, कंडीशन देख के पता चलता है कि कितना ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं और डिप्लेशन में रख रहे हैं उनके कोच उनको। डेफिनेटली कार्ब्स का तो मील होता है, आजकल के bodybuilding के प्रोटोकॉल्स कुछ अलग होते हैं, body builders completely directly carbs बंद नहीं करते, थोड़ा कार्ब्स उनका रहता है या फिर मॉर्निंग में या तो इवनिंग में। बट, uh, मुझे लगता है गाइस कम से कम एक ही मील में कार्ब्स होगा उनके। अगर आप अच्छे तरीके से देखोगे जिस तरीके से फिजिक उनकी बिल्कुल फ्लैट पड़ी हुई है, इसका मतलब यही होता कि कार्ब्स उनके मसल्स में ग्लूकोज ही नहीं है, ग्लाइकोजन ही नहीं है। बट, uh, गाइज उन्होंने कैप्शन में लिखा है कि condition isn't really an issue, because उनके साथ कंडीशन का कभी इशू हुआ ही नहीं कि मैंने इस, uh, इतनी साइज कैरी कर ली स्टेज पे बट मैं कंडीशन नहीं आ पाया, बिकॉज कंडीशन में तो उन्होंने और उनके कोच ने मास्टरी हासिल करी है। और ये अपडेट देख के आपको क्या लगता है, बिकॉज काफ़ी पील्ड लग रहे हैं, काफ़ी श्रेडेड लग रहे हैं, एंड जो चेस्ट में इंप्रूवमेंट करे है दोस्तों उन्होंने, it's clearly visible. So guys I am damn excited for this year's Olympia, because, uh, अभी रूल चेंज हुआ है, टॉप थ्री ऑटोमेटिकली क्वालिफाई हो जाएंगे अगले साल के ओलंपिया के लिए। और अगर by chance Nick Walker top three में नहीं आते देन उनको अगले साल कोई ना कोई शो खेलना पड़ेगा। बट गाइज nick Walker ऐसे कंसिस्टेंट एथलीट है, भले जजेस को उनकी शेप पसंद ना हो, बट इतने फ्रीकी आ जाते हैं स्टेज पे, इतना तहलका मचाते हैं अपने प्रेजेंटेशन से, इसलिए बहुत सारे लोग उनसे कनेक्ट हैं और जजेस भी उनको मतलब अपर प्लेस दे ही देते हैं बिकॉज वो डिजर्व करते हैं। So that's all about Nick Walker. आपका प्यार उनके लिए डेफिनेटली शो करना कमेंट्स में। सो दोस्तों दूसरे अपडेट में हम बात करते हैं Diogo की, बिकॉज ज़्यादा अपडेट उन्होंने इस साल नहीं दिया ओलंपिया के लिए, अर्नोल्ड क्लासिक में उन्होंने दिए थे। और जैसे उनको कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा होगा कि अर्नोल्ड क्लासिक में सेकंड पोजीशन ग्रैब करे और जजेस का प्रेफरेंस चेंज होते हुए भी उन्होंने देखा है, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि Diogo भी ओलंपिया का टाइटल जीते। यस गाइज, अभी ये बात आपको हजम नहीं होगी, बट जैसे कारण होल्डन को जीता है वैसे फ्रेम के बेसिस पे वो Diogo को भी जीता सकते हैं, बिकॉज Diogo के पास भी सारी चीज़ें हैं। और ये उनकी अपडेट है, रिसेंट अपडेट है और बिल्कुल वेस्ट टाइट लग रही है। और कैप्शन में वो लिखते हैं दे अल्गुन्स डियाज अट्रास, मतलब उनके लैंग्वेज में वो लिखते हैं और इसका मतलब होता है फ्यू डेज आगो, मतलब ये जो अपडेट्स है वो फ्रॉम फ्यू डेज आगो की है। और काफ़ी ब्यूटीफुल लगती है उनकी फिजिक, काफ़ी फ्लैट तो लग ही रही है और फेस से भी पता चल रहा है कितने ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। बैक में थोड़ी बहुत इंप्रूवमेंट है, डिटेलिंग काफ़ी, अ, अच्छी लगती है और, अ, बेसिकली फ्रंट से वो डोमिनेट करते हैं। अगर उनकी अपर पोर्शन ग्रैब करने का कोई रीज़न है देन उनकी फ्रंट पोज है, वो काफ़ी टाइटली पोज को हिट करते स्टेज पे, काफ़ी लंबे टाइम तक होल्ड करते हैं कमर पे हाथ रख के। But definitely his physique looks beautiful on stage and he will be definitely the big threat to all the men's physique contenders. आपको क्या लगता है Diogo के बारे में, आप कमेंट्स में बताना।
दोस्तों तीसरा अपडेट आता है Jeremy पॉटविन की तरफ से। तो वो खुद अपना अपडेट देते रहते हैं इंस्टाग्राम पे और इसीलिए हम लोग ज़्यादा कवर नहीं करते उनको, बिकॉज एक जैसे उनके अपडेट रहते हैं बेसिकली। बट गाइज अभी इस टाइम पे सारे एथलीट्स फ्लैट लग रहे हैं बिकॉज वो प्रोटोकॉल फॉलो कर रहे हैं। सारे एथलीट्स का प्रोटोकॉल अलग अलग होता है, बट Jeremy पॉटविन इस टाइम पे मुझे फुलर लग रहे हैं और अगर आपको भी फुलर लग रहे हैं देन डेफिनेटली आप कमेंट्स में आपका एक उनके बारे में कुछ फीडबैक आप दे सकते हो। सो गाइज अगर मैं मसल्स की बात करूँ देन उनकी चेस्ट, उनकी फिजिक का एक मोस्ट ब्यूटीफुल मसल है। इतनी ज़्यादा स्ट्रेट एंड फाइबर्स लगते हैं जब वो कॉन्टेस्ट शेप में होते हैं या फिर पीक पीक में होते हैं, काफ़ी अमेजिंग लगते हैं और उससे अंदाज़ा लग सकता है। और जजेस भी यही बारी बारी चीज़ें देखते हैं बिकॉज हर एक एथलीट के पास अपने एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट होता है और उसी के बेसिस पे उसको प्रायोरिटी मिलती रहती है हमेशा। और अगर बात करूँ मैं ओवरऑल फ्रेम की, देन गाइज ये काफ़ी पुराने एथलीट है जो कि मेंस फिजिक भी कम्पीट करते आ रहे हैं। और जैसे कि इस साल Jeremy कम बैक कर रहे हैं, रायन टेरी है, ब्रैंडन हेनरिक्सन तो है ही, साथ ही साथ एंड्रयू फर्ग्यूसन भी है। तो काफ़ी सारे पुराने एथलीट कम्पीट कर रहे हैं और इसलिए इस साल मेंस फिजिक हाइप ज़्यादा बनी हुई है। और ये एथलीट है बिल्कुल इंस्टाग्राम पे अच्छा नहीं लगता उतना ज़्यादा, बट स्टेज पे अच्छा आता है और इसलिए उनको प्रायोरिटी मिलती है, इसलिए वो शोज जीतते हैं। तो इनकी फिजिक देख के आपको क्या लगता है? मुझे काफ़ी पसंद आते हैं एथलीट। और जैसे कि उनके साथ पास्ट में अभी कुछ इशू चल रहा था, ट्रेन की वजह से उनको नींद नहीं आ रही थी, बॉडी पूरी तरीके से थकी हुई थी, बट फिर भी उन्होंने एक मैनेज किया एक शो को जीतना और उसके बाद ओलंपिक के लिए क्वालिफाई हुए। और उनके फिजिक में मुझे सबसे पसंदीदा मसल लगता है उनकी चेस्ट और उनका वी टेपर। तो आपको क्या लगता है इनके बारे में, इनकी क्या प्लेसिंग्स हो सकती है ओलंपिया में, आप कमेंट्स में रख सकते हो। दोस्तों अगले अपडेट में मैं फिलित के बारे में डेफिनेटली कहना चाहूँगा बिकॉज लास्ट टाइम उन्होंने एक सेल्फी वीडियो पोस्ट करा था, वो अपडेट हमने कवर नहीं करा था बिकॉज ऑलमोस्ट वो रिटायर हो ही चुके हैं, बट वो खुद से अनाउंस नहीं कर रहे हैं। I don't know the reason, but अगर रिटायर हुए हैं देन इतने ज़्यादा साइज़ वो क्यों मेंटेन कर रहे हैं। डेफिनेटली उनके आर्म्स हमेशा फुलर ही लगते हैं, शोल्डर काफ़ी ज़्यादा स्मॉल लग रहे हैं उनके, पर इसी फिजिक कैरी कर रहे हैं कि वो छः महीने में फिर से वो साइज़ गेन कर लेंगे जो पास्ट में करते थे। हालांकि वो अपने प्राइम पे नहीं जा सकते, बट अगर इतनी साइज़ मेंटेन कर रहे हैं देन इसका मतलब क्या वो कम बैक करेंगे अगले साल, आपको क्या लगता है? बिकॉज मेरा तो ये मानना है कि जितना कंप्लीट करना था, जितनी अचीवमेंट करनी थी bodybuilding में, उन्होंने कर ली है। और अभी bodybuilding के स्टैंडर्ड्स और bodybuilding का पूरी तरीके से क्राइटेरिया चेंज हुआ है। बट सारे फिलिप फैंस को क्या लगता है, आप आपका थॉट comment में ज़रूर रखना। तो दोस्तों अगले अपडेट में मैं अफरोज़ खान बॉडी बिल्डर के बारे में बात करना चाहूँगा, उनके फिजिक के बारे में बात करना चाहूँगा बिकॉज इंडियन एथलीट्स भी आजकल बहुत ज़्यादा पैशनेट है स्पोर्ट को लेके, बहुत सीरियसली वो प्रेप करते हैं, बहुत सीरियसली वो हर एक मील करते हैं और फोकस रहते हैं। तो दोस्तों वो कैप्शन में लिखते हैं किसी को बीट करना मेरा एम नहीं, मुझे तो बस सबसे जीतना है। मतलब आपको पता है कि पहली लाइन और दूसरा लाइन का एक मीनिंग सेम ही है। तो इस अगर फिजिक की बात करूँ देन सिद्धांत जायसवाल उनके कोच है और कंडीशन ऑन पॉइंट है, जैसे वो मुंबई प्रो शो में कम्पीट करने आ रहे हैं, कंडीशन ऑन पॉइंट है। बट जो मेंस फिजिक का एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट होता है, स्ट्रॉन्ग क्राइटेरिया होता है, वो होता है शोल्डर टू वेस्ट रेशो। उनकी वेस्ट भले ही बिल्कुल टाइट है बट शोल्डर उतने ज़्यादा पॉपअप नहीं हो पाते स्टेज पे।
अगर आप कंपेयर करोगे उनके आर्म्स से, देन आर्म्स ज़्यादा डोमिनेट करते हैं शोल्डर को, अगर आप देख सकते हो, अगर आप ऑब्जर्व कर सकते हो। गाइज मैं यहाँ पे क्रिटिसाइज बिल्कुल नहीं कर रहा बिकॉज मैं उस लेवल पे हूँ ही नहीं, बट इतने साल bodybuilding को फॉलो करते करते कुछ चीज़ें हमारे भी दिमाग में आ जाती है। और अगर आप बाकी बॉडी बिल्डर्स को ऑब्जर्व करोगे, जैसे कि मनोज पाटिल भैया है, जैसे कि बाकी के सारे बॉडी बिल्डर्स हैं जिनके आप शोल्डर्स देख सकते हो, जैसे कि राजा अजीत हो, जैसे कि लवप्रीत सिंह हो, डेल्टा दिलीप हो, उनका शोल्डर टू वेस्ट रेशो अच्छा आता है, तो यही मेंस फिजिक का क्राइटेरिया होता है। But overall physique top notch है। और अफरोज़ खान की हिस्ट्री रही थी, जिस जिस शो में उन्होंने कम्पीट किया था वो मेडल के बिना वापस लौटे नहीं थे। So guys all the best Afroz Khan. तो दोस्तों लास्ट अपडेट आता है बहरूज तबानी की तरफ से and he is 11 days out for Mister Olympia और अच्छी खासी साइज कैरी करे। और इस साल आप फिजिक में नोटिस कर सकते हो उनकी रिफाइनमेंट एंड जो मसल मैच्योरिटी वो भी ज़्यादा नोटिस होती है। और ये एथलीट डेफिनेटली बहुत कुछ आगे कर सकता है bodybuilding में, जैसे Hadi choopan ने किया था, बिकॉज इनका एज भी उतना नहीं है लगभग और फिजिक भी उनका साथ दे रही है, रिस्पॉन्ड कर रही है उनको। उनकी बैक भी आप देख सकते हो, जो bodybuilding में मेंस ओपन में सबसे इंपॉर्टेंट मसल होता है बैक डबल बाइसेप, वो उनका काफ़ी अच्छा आता है। हालांकि बैक में उतनी ज़्यादा डेंसिटी नहीं है, उतनी ज़्यादा थिकनेस नहीं है, बट वो एक ट्रेनिंग पे डिपेंड करता है, वो एक मसल मैच्योरिटी पे भी डिपेंड करता है। तो जैसे जैसे कम्पीट करते जाएंगे मसल्स उनके मैच्योरिटी एक्वायर ज़रूर करेंगे। और कुछ बॉडी में ऐसा फ्लॉज नहीं है, बट इंप्रूवमेंट की डेफिनेटली ज़रूरत है उनको। अगर इंप्रूवमेंट करके आते हैं स्टेज पे देन धमाका देखने मिलेगा। बट मुझे लगता है इस साल टॉप टेन प्रेडिक्ट करना काफ़ी मुश्किल चीज़ है, और जिन लोगों ने किया है मैं उनको हैट्स ऑफ कहता हूँ, बिकॉज टॉप टेन में कोई भी आ सकता है गाइस। अगर कोई गलती से भी पीक हिट करता है, मतलब बहुत सारे एथलीट तो पीक हिट करते ही है, बट अगर कोई बहुत ही अच्छा पीक हिट करके स्टेज पे आता है देन हो सकता है कि उसका नंबर टॉप टेन में लग जाए। सो गाइज मुझे लगता है टॉप फाइव में तो प्रेडिक्ट कर सकते हैं, बट टॉप टेन में प्रेडिक्ट करना काफ़ी मुश्किल चीज़ है। और फिजिक ऑन पॉइंट है उनकी, जस्ट चेस्ट में इंप्रूवमेंट देखना चाहूँगा अगले साल में। और ये फिजिक देख के आपको क्या लगता है? तो दोस्तों इतने ही अपडेट थे आज, और जैसे अभी ओलंपिया नज़दीक आएगा काफ़ी सारे वीडियोस आने वाले हैं। अगले ग्यारह दिन में लगभग thirty to thirty five videos मेरे चैनल पे आएंगे ओलंपिया के इमीडिएट अपडेट्स भी। तो अगर आप एंड तक वीडियो देख रहे हो देन चैनल को सब्सक्राइब करना। So thank you so much for watching it. See you soon, love you all and stay tuned for the next.